नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है एक और नई वीडियो में। मैं हूं आपका दोस्त गिरीश। दोस्तों आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि अगर आपके पास इग्निस है तो इग्निस का इंजन कितना ज़्यादा रिफाइंड और स्मूथ है। हालांकि इससे भी ज़्यादा स्मूथ या फिर रिफाइंड इंजन अभी जो ब्रेजा आ रही है या जो ग्रैंड विटारा आ रही है उसमें मारुति दे रही है, जो कि काफ़ी ज़्यादा silent इंजन है और बहुत ही ज़्यादा जो है रिफाइंड और स्मूथ है। आपको पता भी नहीं चलेगा, गाड़ी को चलाते समय भी पता नहीं चलेगा कि गाड़ी का इंजन स्टार्ट है या नहीं। केवल जब आप गाड़ी को ड्राइव करेंगे तो टायर नॉइज से जो है आप समझ सकते हैं कि गाड़ी चल रही है। और जैसा कि इग्निस का जो इंजन है ना दोस्तों, बहुत सारे लोगों के मन में ये मिथ है कि इग्निस में के सीरीज इंजन है, जबकि इग्निस में के सीरीज इंजन नहीं है। इसमें 1.2 Litre का इंजन जरूर है बट के सीरीज इंजन नहीं है इसमें। इसी वजह से इसका जो माइलेज वो भी थोड़ा सा कम है मारुति के 1.2 Litre अदर इंजन के मुकाबले, क्योंकि इसमें ना ही डुअल जेट टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया गया है, ना ही डुअल वीवीटी का। तो इसमें आपको डुअल जेट टेक्नोलॉजी नहीं मिलती और ना ही ये के सीरीज इंजन है। तो बहुत सारे लोग कह रहे थे कि इंजन जो है इग्निस में दिया गया है वो के सीरीज इंजन है या नहीं है, और मैंने कुछ वीडियो में गलती से ये भी बता दिया है कि ये के सीरीज इंजन ही है। मुझे जो है पहले पता नहीं था, लेकिन अभी मुझे पता चला है कि इसमें के सीरीज इंजन नहीं है। तब भी इस इंजन का रिफाइनमेंट लेवल बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त है, बहुत ही silent और स्मूथ इंजन है। अभी मैं इस इंजन को स्टार्ट करके दिखाता हूँ। पहले मैं जो है एक बार बटन को पुश करता हूँ तो हमारी गाड़ी का जो इग्निशन है वो ऑन हो गया, आप देख भी पा रहे होंगे। और अभी मैं जो है क्लच को प्रेस करने के बाद इंजन को स्टार्ट करने वाला हूँ। तो मैं इसको म्यूट कर लेता हूँ और अब जो है क्लच को प्रेस करता हूँ मैं और इंजन को स्टार्ट करके दिखाने वाला हूँ। जैसे ही मैं इंजन को स्टार्ट करूँ केवल आपको सेल्फ की आवाज़ सुनाई देगी, उसके बाद इंजन में कोई भी आवाज़ नहीं आएगी। हालांकि अभी जो गाड़ी है मॉर्निंग में फर्स्ट टाइम स्टार्ट हो रही है तो इंजन जो है वो ठंडा है, यानी कि टेम्परेचर इंजन का है वो अभी नॉर्मल नहीं है, इसलिए थोड़ा आरपीएम ज़्यादा होगा। लेकिन जैसे ही इंजन थोड़ा वार्म हो जाएगा तब इंजन अपने नॉर्मल आरपीएम पर आ जाएगा आइडल की पोजीशन पे। फिर देखना आपको पता भी नहीं चलेगा कि इंजन जो है स्टार्ट है या नहीं। तो अभी आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर जो आरपीएम है वो करीब डेढ़ हज़ार के करीब है और आपको आवाज़ भी जो आ रही होगी वो कमी आ रही होगी। थोड़ी देर बाद जो है जैसे ही इंजन का आरपीएम नॉर्मल हो जाएगा, और यहाँ भी आप देख पा रहे हो इंजन ठंडा है तो ब्लू लाइट ऑन है, तो थोड़ी देर बाद आरपीएम आइडल पोजीशन पे आ जाएगा और फिर जो है इंजन का साउंड बिल्कुल ही ख़त्म हो जाएगा। अभी जो है मैंने सभी जो विंडो है उनको ऊपर कर रखा है, तो अभी जो है आपको जो आवाज़ आ रही होगी बिल्कुल कमी आ रही होगी, लेकिन जैसे ही आइडल आरपीएम पे इंजन आएगा अपने, उसके बाद जो है आवाज़ बिल्कुल ही ख़त्म हो जाएगी। तो थोड़ी देर बाद जो है मैं आपको दिखाता हूँ और आप महसूस करेंगे कि आवाज़ बिल्कुल भी नहीं आ रही। तो यहाँ पर जो है इंजन का जो आरपीएम है वो लगभग आइडल पे आ गया है, अभी थोड़ा और नीचे आएगा। आप देख पा रहे हो यहाँ पर जो ब्लू लाइट है वो अभी गई नहीं है। तो अभी आपको सुनाई दे रहा होगा कि इंजन का जो साउंड है बिल्कुल भी केबिन में नहीं आ रहा है। और अगर मैं आपको यहाँ पर विंडो ओपन करके दिखाऊँ, दोनों ही विंडो में ओपन करता हूँ, इस तरफ की भी इस तरफ की भी, तो देखिए बाहर कितना ज़्यादा डिस्टर्बेंस हो रहा है, बट इंजन का कोई साउंड नहीं आ रहा होगा। थोड़ा सा मैं बाहर चल के भी आपको दिखा देता हूँ कि इंजन में से कितना साउंड आ रहा है। हालांकि जो आरपीएम अभी भी थोड़ा ज़्यादा है, तो बाहर चल के चेक कराता हूँ।
तो यहाँ पर जो है दोस्तों अभी गाड़ी का इंजन स्टार्ट है और आपको जो है महसूस भी नहीं हो रहा। अगर मैं कैमरा पास ले जाऊँ तब आपको ज़रूर समझ में आ रहा होगा, सुनिएगा। तो देखिए बिल्कुल जो है silent इंजन है इसका, और केबिन में तो बिल्कुल पता ही नहीं चलता कि इंजन स्टार्ट है या नहीं है। और जैसे ही हम गाड़ी को ड्राइव भी करते हैं तब भी जो है पता नहीं चलता। मैंने अभी विंडो पूरी ऊपर कर ली है, बिल्कुल भी आवाज़ नहीं है केबिन में, ना ही कोई वाइब्रेशन है, कहीं पर भी कोई वाइब्रेशन फील ही नहीं हो रहा। आप देख भी पा रहे हो बिल्कुल silent केबिन इसका मुझे फील होता है, इसीलिए इसको चलाने में काफ़ी मज़ा आता है। गाड़ी हाई आरपीएम पे पहुंचने के बाद भी जो है बिल्कुल भी वाइब्रेशन फील नहीं होता और ना ही नॉइज़ करता है इसका इंजन। तो थोड़ा सा दोस्तों मैं आपको ये भी बता देता हूँ कि इग्निस का जो इंजन है वो कितना पावर निकालता है। मारुति के लगभग 1.2 Litre के जो इंजन है वो सेम ही पावर निकालते हैं। इग्निस के इंजन की अगर बात करें तो 82 पीएस का पावर निकालता है और 113 एनएम का टॉर्क निकालता है। लेकिन अगर माइलेज की बात करें तो करीब 21 के एमपीएल के करीब जो है ये माइलेज निकालता है। जबकि मारुति के जो और इंजन आ रहे हैं K series engine dual VVT dual jet technology के साथ में उनका माइलेज काफ़ी अच्छा है। हालांकि इसका जो माइलेज है दोस्तों अभी सर्दी के मौसम में ये 24-25 का माइलेज एमआईडी में शो कर रही है, तो अच्छा खासा माइलेज ये भी निकाल रही है। कंपनी जितना बताती है लगभग उससे ज़्यादा ही माइलेज निकाल रही है। तो एक छोटी सी जानकारी थी इग्निस के इंजन के बारे में, उम्मीद जानकारी पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।